हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Riddick's Classroom में। आई होप कि आप लोग अपने घर में सेफ और फिट होंगे। तो दोस्तों, नया NOTIFICATION लेके मैं आ चुका हूँ। तो इस बार किसके तरफ से आया है NOTIFICATION? SAIL Bokaro Steel Plant Recruitment। तो सेल के तरफ से आया है। SAIL means Steel Authority of India. तो उनके तरफ से NOTIFICATION आया है। 244 पोस्ट के लिए खुला है। तो 244 पोस्ट है। तो ये देखिए, SAIL Bokaro Steel Plant Recruitment। तो यहाँ पे हम लोग और डिटेल में जानेंगे अभी। SAIL Bokaro Steel Plant Recruitment 2023। तो Steel Authority of India has publish the official notification for SAIL Bokaro Steel Plant Recruitment on the official website. तो वो उनका वेबसाइट दिया गया है W W W dot sail dot co dot in. ये उनका ऑफिशियल वेबसाइट है। उनके वहाँ से आप NOTIFICATION भी डाउनलोड कर सकते हैं, जो पीडीएफ मिलता है। तो एक्चुअली ये 15 मार्च को ही निकल गया था। तो अभी मैं बस आपको रिमाइंड करने के लिए ये बता रहा हूँ, क्योंकि last date अभी कुछ ही दिन बाकी है। तो last date कितना है वो अभी आगे डिस्कस करेंगे हम वीडियो में। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं 244 वैकेंसीज है यहाँ पे अलग-अलग पोस्ट के लिए। तो यहाँ पे देखिए, कंडक्टिंग बॉडी किसके तरफ से कंडक्ट हुआ है? Steel Authority of India, SAIL। तो उनका शॉर्ट फॉर्म है सेल। तो पोस्ट वेरियस पोस्ट है और नंबर ऑफ वैकेंसीज कितना वैकेंसी है? 244 वैकेंसी। बिल्कुल गवर्नमेंट जॉब है एकदम। और ऑनलाइन अप्लाई होगा, तो आप ऑनलाइन अभी एप्लीकेशन चालू है तो आप कर सकते हैं। तो यह देखिए, last date to apply online 15 april 2023। तो आज कितना है? आज शायद 5 तारीख है, तो अभी और 10 दिन बाकी है। और ये देखिए, सिलेक्शन प्रोसेस, रिटन एग्ज़ाम होगा, फिर इंटरव्यू होगा। तो उनका ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ पे देखिए मेंशन किया गया है W W W dot sail dot co dot in. वहाँ पे आप जाके जो पीडीएफ NOTIFICATION होता है वो आराम से डिटेल में देख सकते हैं। बाकी ज़्यादातर तो मैं यहाँ पे कवर कर ही दूंगा। यहाँ पे देखिए पोस्ट नेम और वैकेंसी, तो कितने क्या-क्या पोस्ट है और उन पोस्ट में कितना कितना वैकेंसी है अवेलेबल, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं। सबसे पहले दिया है कंसल्टेंट ग्रेड ई थ्री, तो उसके लिए 10 वैकेंसीज है। Medical officer M O grade E one, इसके लिए भी 10 वैकेंसीज। फिर से medical officer O H S grade E one, उसके लिए 3 वैकेंसीज है। तो यहाँ पे देखिए आप आराम से देख सकते हैं, ये चार्ट को पढ़ सकते हैं कौन सा कौन सा पोस्ट किस किस कितना कितना वैकेंसी है हर पोस्ट में। तो ये देखिए, management trainees, assistant manager, operator cum technician trainee, mining for arm foreman sorry, तो surveyor, mining mate, attendant cum technique trainee, On mining sirdar attendant cum technician trainee. तो यहाँ पे ये सारा पोस्ट है। तो टोटल पोस्ट कितना है? 244। ये सारा मिला के 244 पोस्ट है। तो अभी नीचे चलते हैं और देखते हैं कि एप्लीकेशन फ़ीस कितना लगेगा। ऑनलाइन अप्लाई करेंगे आप तो उसमें कुछ चार्जेस लगता है। तो यहाँ पे दिया गया है, ये देखिए पोस्ट, पोस्ट दिया है। और जनरल ई डब्ल्यू एस और ओ बी सी के लिए कितना चाहिए होगा ये पर पोस्ट। यहाँ देखिए एग्जीक्यूटिव पोस्ट 700 चाहिए और बाकी जो S C S T P W D departmental candidates है उनके लिए 200 चाहिए। और दूसरा पोस्ट है post in grade three S three, तो इसके लिए कितना चाहिए यहाँ पे दिया गया है। जनरल के लिए 500 और एस सी एस टी के लिए 150 और अंत लास्ट में post in grade S one three hundred और 100। तो ये आप आराम से देख सकते हैं। अभी देखते हैं कि ग्रेड मतलब जो एलिजिबिलिटी है वो क्या है, एजुकेशन क्या-क्या चाहिए आपको। ये अगर आपको अप्लाई करना है तो यहाँ पे दिया गया है, देखिए कंसल्टेंट ग्रेड ई थ्री, तो उसके लिए क्या-क्या चाहिए। PG degree post graduate in DNB in relevant discipline from a university institute recognise by Medical Council of India, National Board of Examination, National Medical Commission, तो ये है। और मेडिकल ऑफिसर एमओ के लिए क्या चाहिए, M B B S from university institute recognise from Medical Council of India, National Medical Commission, तो ये चाहिए। और medical officer O H S, तो इसके लिए क्या क्या चाहिए, M B B S with degree diploma in industrial health A F I H from university institute recognise from medical. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये अगर मैं पढ़ने गया तो मतलब <laughs> बहुत ही ज़्यादा लंबा वीडियो हो जाएगा, तो आप पॉज कर कर के पढ़ सकते हैं। यहाँ पे दिया गया है, ये देखिए B E D B tech full time in environmental engineering, environmental science from government recognise university institute. तो मतलब बहुत ही भारी भारी भरकम क्वालिफिकेशन चाहिए इन पोस्ट को अगर आपको चाहिए तो। अगर आपका क्वालिफिकेशन है तो आप यहाँ पे आराम से अप्लाई कर सकते हैं, बिंदास अप्लाई करिए, बहुत ही बढ़िया है यहाँ पे जो पोस्ट है। तो यहाँ देख सकते हैं आप, डिटेल में जानना है तो उनका वेबसाइट से आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको पीडीएफ पर्सनली चाहिए तो आप कमेंट भी कर सकते हैं, तो मैं आपको पर्सनली भी दे दूँगा। तो यहाँ पे देखिए मेट्रिकुलेशन चाहिए थ्री इयर्स के लिए, सर्वेयर ग्रेड थ्री एस थ्री, तो उसके लिए ये है क्वालिफिकेशन।
और लास्ट में क्या है, माइनिंग मेट ग्रेड वन, तो उसके लिए भी matriculation with valid mining mate certificate of competency from D G M S under M M R nineteen sixty one. तो ये है क्वालिफिकेशन, आपने देख लिया अभी। अगर आपने नहीं देखा तो मतलब बैक करके आप पॉज करके भी देख सकते हैं अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो। तो यहाँ पे पोस्ट नेम है और मैक्सिमम एज लिमिट, यहाँ पे एज लिमिट आपका है कि नहीं आप देख सकते हैं। मतलब अगर आपका एज ज़्यादा हो जाता है उन सब पोस्ट के हिसाब से तो आप अप्लाई नहीं कर सकते। तो आप, आपका जानना बहुत ज़रूरी है कि आप कर सकते हैं कि नहीं आपके एज के हिसाब से। तो यहाँ पे देखिए सारा है, consultant forty one years, medical officer thirty four. तो आप पॉज करके बिंदास देख सकते हैं। तो यही था आज के वीडियो में। मैं जस्ट आपको नोटिफिके नोटिफाई करने आया था, रिमाइंड करने आया था, क्योंकि ये जो एप्लीकेशन है वो पहले ही निकल चुका है, फिफ्टीन मार्च को ही निकल गया था। तो अब तक अगर ये देखिए यहाँ पे दिखाया गया है last date, last date fifteen April को है। तो अभी ऑलमोस्ट टेन डेज़ बाकी है। तो अगर आपने अप्लाई नहीं किया है तो जल्दी जल्दी कर लीजिए, और आपका क्वालिफिकेशन अगर है तो आप कर सकते हैं। वहाँ पे एलिजिबिलिटी मैंने बता दिया है। तो सेल की तरफ से आया है, फिर से मैं आपको बता दे रहा हूँ। तो यही था आज का वीडियो। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि ऐसे ही मैं आपको मतलब नया जो जॉब आएगा तो आपको नोटिफि-, notification देता रहूँगा और रिमाइंड करता रहूँगा। और ये जिस वेबसाइट से मैंने देखा है तो उसका नाम है अड्डा टू फोर सेवन, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे जो jobnotification है वो बहुत फास्ट आ जाता है, तो वहाँ से ही मैं आपको रिमाइंड करता हूँ। तो आप उनको भी मतलब देख सकते हैं उनके वेबसाइट से डिटेल में। और अगर आपको मतलब आपको कष्ट होता है मतलब देखने के लिए तो आप मेरा वीडियो देख सकते हैं। तो थैंक यू वेरी मच।